हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। गाइज हम लोगों ने एक स्ट्रैटेजी प्लान किया है। जी हाँ, आप लोगों ने देखा हमने हमारा पीपीएस और हमारा बुल स्टार कितने सारे स्ट्रैटेजीज थे, बहुत सही रिटर्न दिए हैं। बट कहीं ना कहीं एक टाइम के बाद जाके कुछ स्ट्रैटेजी डल पड़नी शुरू हो जाती हैं। तो बहुत सारी डिमांड आ रहे थे कि कोई नया स्ट्रैटेजी लेकर आओ सर। तो हम लोगों ने प्लान किया है एक नया स्ट्रैटेजी जो कि प्राइस एक्शन बेस्ड स्ट्रैटेजी होगा, जहाँ पर आपको कई सारी लर्निंग्स मिलेंगी, बहुत अच्छा अर्निंग वहाँ पर आप कर सकते हो। लेस रिस्क पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए आप। कल बाकी लाइव में इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। अभी अगर हम बात करें आज मार्केट कैसा रहा, आज अगर हम मार्केट की बात करें, सत्रह तारीख को मार्केट यहाँ पे कहीं ओपन हुआ है। ये नाइन फिफ्टीन का कैंडल और पंद्रह मिनट का ये टाइम फ्रेम है। फर्स्ट कैंडल में ही हमें इनसाइड कैंडल मिल जाता है और इसका ब्रेकडाउन करते ही यहाँ पे एंट्री बनी है और सारा दिन मार्केट नीचे की तरफ आया है। बहुत शानदार रहा। लास्ट वाले टाइम पे यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट पे डब्ल्यू बनाया है, फाइव मिनट पे इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बना के मार्केट ऊपर की तरफ निकला। लास्ट वाले टाइम पे भी हम ट्रेड कर पाए होंगे। हमने लास्ट में कल डिस्कस किया था कि जो मर्जी हो जाए, अगर हमें मार्केट में बाइंग में जाना है तो फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर ही हम प्लान कर सकते हैं, उससे पहले हम प्लान नहीं कर सकते। और एग्जैक्टली आज मार्केट, अगर आप ध्यान से मार्केट को ऑब्जर्व करोगे, ये सत्रह तारीख का कैंडल मैंने यहाँ पे लगाया, तो मार्केट कहीं ना कहीं फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास से ही जस्ट फोर्टी फोर थाउजेंड का लेवल टेस्ट करके गिरा है। बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे सर आप लाइव में बिल्कुल डंके की चोट पर ये बात कर रहे थे कि आज मैं कॉल में नहीं जाऊंगा, दुनिया का कोई भी पावर चाहे आ जाए, क्यों कर रहे थे? उसके पीछे का लॉजिक यही है कि मार्केट जब फोर्टी फोर थाउजेंड को छुआ, अगर आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आओगे तो उसने शो कर दिया, उसका जो प्राइस बनने का तरीका था, जो प्राइस चलने का तरीका था, वो बता दिया कि मार्केट इसके ऊपर नहीं टिक पाएगा। और फर्स्ट कैंडल में ही नेगेटिव नेगेटिव सारे वाइब्स हैं। अगर देखोगे ऊपर से सारे विक्स नेगेटिव है, तो यहाँ पे हमने सेलिंग साइड में प्लान कर लिया था। और जैसे ही कल का लो यानी कि कल का क्लोजिंग का पास साइड टूटा, यहाँ पे कहीं क्लोज हुआ था हमारा मार्केट, और जैसे ही कल का क्लोजिंग टूटा बहुत सुंदर सिनेरियो हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल गया, राइट। अभी कल हम क्या कर सकते हैं, अभी रिमूव ऑल ड्राइंग करेंगे एंड एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पे चलेंगे, वहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें आपको समझाने वाली है। अभी अगर देखोगे दो दिन लगातार हमें गिरावट देखने को मिल गया है, ये वन डे का कैंडल है। और अगर हम इस स्विंग से इस स्विंग मार्क करें तो कहीं ना कहीं मार्केट ने अच्छा खासा रिट्रेसमेंट लिया है। यहाँ पे अगर देखें, आपको पता होगा अगर मार्केट एक्सट्रीम लेवल का बुलिश रहता है, जैसे यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये थ्री एट का लेवल और फिफ्टी परसेंट के आसपास तक का रिट्रेसमेंट हुआ है। मार्केट एक्सट्रीम लेवल पे अगर बुलिश रहता है तो बहुत बड़े रिट्रेसमेंट्स नहीं करता है। यहाँ पे जैसे पीछे कुछ एग्जाम्पल्स अगर हम देखें तो यहाँ पे देखेंगे अगर मार्केट यहाँ इस स्विंग से मार्क करेंगे, मार्केट यहाँ से सीधा ऊपर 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 गया और यहाँ पे फिर ज़ीरो पॉइंट टू थ्री सिक्स का भी लेवल ब्रेक नहीं किया या टेस्ट नहीं किया, सीधा दो तीन दिन हॉल्ट के मार्केट फिर से कंटिन्यूशन में चला गया। तो मार्केट में कंटिन्यूशन में जाने में कोई दिक्कत नहीं है, फिर से ऊपर निकल सकता है, लेकिन शर्त वही रहेगा कि forty four, forty four thousand.
के लेवल के ऊपर एक बार सर्वाइव करे। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हम चेक करेंगे अभी भी क्या हम बेयरिश ट्रेड ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। कल हम बेरिश भी हो सकते हैं, कल हम बुलिश भी हो सकते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये एक एरिया है जो कि forty three thousand three hundred के आसपास का है। वहाँ हो सकता है मार्केट यहाँ पे आके एक बार हॉल्ट ले, तो जैसे ही कल क्रॉस करेगा 500 का लेवल और 475 का लेवल, हम एक सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। नीचे हमारा 350 तक का टारगेट है, 350 के नीचे अगर निकलेगा और भी अच्छा खासा सिनेरियो हमें देखने को मिल सकता है। लास्ट वाले टाइम पे बाइंग आई है विद हाई वॉल्यूम, समझ में आ रहा है या तो यहाँ पे जो शॉर्ट्स हुआ है वहाँ पे बाइंग क्रिएट किया गया है, शॉर्ट कवर किया है लोगों ने कि कल पता नहीं क्या होगा, एक्सपायरी का डे है, तो कहीं ना कहीं ये सिनेरियो रहा है। अभी अगर मार्केट फ्लैट कहीं खुल जाता है तो हो सकता है फर्स्ट हाफ में आपको साइडवेज देखने को मिल जाए। मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुला, यहाँ पे कहीं मार्केट खुल गया है, क्योंकि अभी यहाँ पे क्या हुआ है, शॉर्ट कवर अगर हुआ है तो कोई भी सेलिंग में नहीं है, ना कोई बाइंग में, फ्रेश पोजीशन अभी बिल्ड होगा, किस तरफ का बिल्ड होता है वो फिर मार्केट टाइम स्पेंड करेगा। यहाँ पे, यहाँ पे मान लीजिए मार्केट ने अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया, मार्केट रुका, तो फर्स्ट हाफ में हम अवॉइड करेंगे, प्रीमियम्स डीके होने देंगे। सेकंड हाफ में एक सुंदर सा मूव जिस तरफ भी ब्रेकआउट देगा हमें मिल जाएगा। चांसेस आर वेरी हाई कि ऊपर का आपको ब्रेकआउट मिल जाए, और अगर मिलता है तो एक सुंदर सिनेरियो हमें, सुंदर प्रॉफिट हमें देखने को मिल जाएगा। ये हमारा Banknifty का ऑब्जर्वेशन है। अगर गैप अप खुल जा रहा है उस कंडीशन में सर हम क्या करेंगे, गैप अप खुल रहा है तो उस कंडीशन में भी कंटिन्यूशन में रह सकता है, फिर वही सिनेरियो हमारा सामने आ जाएगा कि फोर्टी फोर थाउजेंड का लेवल, अगर मार्केट फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर निकलेगा देन हम तभी बाय करेंगे, अदरवाइज हम बाइंग नहीं करेंगे। तब भी थोड़ा सा मार्केट वॉलेटिलिटी क्रिएट करता हुआ आपको मिल जाता है। हाँ, एक चीज़ कर सकते हो, अगर फोर्टी मार्केट गैप अप खुला थोड़ा बहुत दो सौ डेढ़ सौ पॉइंट और ऊपर गया, ऊपर जाके फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास से नेगेटिव कैंडल कोई बना रहा है, शूटिंग स्टार या ग्रेव स्टोन डोजी, वहाँ पे हम कोई छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के पुट में ट्राई कर सकते हैं रिवर्सल ट्रेड। ये थोड़ा सा मतलब माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में भी काफ़ी शानदार गिरावट, एक तरफा मूव था और बहुत अच्छा खासा पैसे लोगों ने बनाए हैं निफ्टी में भी। अभी अगर निफ्टी को वन डे के टाइम फ्रेम पे दिखाएंगे, यहाँ पिक्चर थोड़ा सा आपको अलग दिखने वाला है Banknifty से। यहाँ पे अगर देखेंगे तो मार्केट यहाँ पे हॉल्ट ले रहा था, अभी इस सारे पूरे के पूरे कंसोलिडेशन को ब्रेक कर दिया है, मार्केट ब्रेक करके नीचे क्लोज किया है, तो थोड़ा सा वीक और लग रहा है, अट्ठारह हज़ार साठ अठारह हज़ार पचास तक आता हुआ एक बार लग रहा है मार्केट। तो अगर इस लेवल के आसपास आ रहा है तो यहाँ से हो सकता है एक बाइंग है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम चलेंगे, कल हमारा क्या ऑब्जर्वेशन रहेगा जी, बिल्कुल ये जो लास्ट स्विंग बनाया है आज का लो, ये जैसे ही ब्रेकडाउन करेगा हम एक सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। और बाइंग हम कहाँ कर सकते हैं सर, बाइंग के लिए अगर हम देखें तो वैसे अगर फ्लैट खुल रहा है, फ्लैट खुल के ये रेंज भी अगर क्रॉस कर रहा है ना तो आप बाइंग साइड में जा सकते हैं। थोड़ा बहुत गैप अप करके अगर ये रेंज जो कि टू थर्टी और टू फिफ्टी का है इसको ब्रेकआउट करेगा, हम बाइंग साइड में जा सकते हैं। लेकिन वही सिनेरियो रहेगा, अगर मार्केट इस रेंज में खोल रहा है तो साइडवेज होने की सिनेरियो संभावनाएं ज़्यादा रहेंगी, क्योंकि आज मार्केट एक ट्रेंडी हो गया है, एक ट्रेंडी डे के बाद कहीं ना कहीं साइडवेज डेज हमें देखने को मिल सकते हैं। तो अगर मार्केट साइडवेज रहता है तो एक रेंज हम मार्क करेंगे, उस रेंज में जहाँ भी ब्रेकआउट मिलेगा हम ट्रेड कर लेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ पे नज़र रखेंगे, कल थोड़ा सा अच्छा मूव आपको मिल सकता है। यहाँ पे देखेंगे लास्ट वाले टाइम पे एक रेंज बनाया और kind of inverted flag and pole आप इसको कह सकते हो बनाया है। जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन करेगा एक सेलिंग साइड में हम प्लानिंग कर सकते हैं। क्या हम इसमें बाइंग कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर टू फोर फोर एट और फाइव जीरो का लेवल ब्रेकआउट करेगा, एक डब्ल्यू टाइप का पैटर्न हम कंसीडर करके इसको बाय करेंगे, बहुत अच्छा खासा सिनेरियो हमें देखने को मिल सकता है, नज़र में रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कौन सा स्टॉक्स, तो H D F C bank है। H D F C bank में थोड़ा सा नज़र रख लीजिएगा, यहाँ भी पैसा दे सकता है। इवन बजाज फाइनेंस भी मेरे नज़र में था, बट मैंने, अ, H D F C bank select कर लिया, ये ज़्यादा सही लगा मुझे बाइंग करने के लिए। अगर 1646 निकाल रहा है तो हम एक बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे, और अगर last swing same Banknifty के जैसा लास्ट स्विंग अगर ब्रेक कर रहा है 1625 तो हम एक सेलिंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।